Hlo dosto, कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों हम लोग अध्ययन कर रहे थे हिंदी के प्रमुख साहित्यकारों का। तो जो जो आपके सिलेबस में हिंदी के साहित्यकार दिए हुए हैं, जो आपके हिंदी के कवि दिए हुए हैं, हमको उनका अध्ययन करना है, क्योंकि वर्तमान में एग्जाम में दो या तीन प्रश्न यहाँ से पूछे जा रहे हैं। अब देखिए, एक बात यहाँ से और समझने वाली बात है, जो आपका सिलेबस है उसमें एक गद्य खंड है और एक पद्य खंड है। तो गद्य खंड को हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे, गद्य खंड के जो साहित्यकार है सबसे पहले हम लोग उसका अध्ययन करेंगे। उसके बाद जो आपके पद्य खंड में जो जो कवि दिए हुए हैं उसके बाद हम लोग उसका अध्ययन करेंगे। देखिए, पिछली वाली वीडियो में हमने अध्ययन किया था गौरापंत सिवानी और शेखर जोशी जी का। आज हम लोग अध्ययन करेंगे मन्नू भंडारी और हरिशंकर परसाई जी का। तो सबसे पहले हम लोग अध्ययन करते हैं मन्नू भंडारी। देखिए, मन्नू भंडारी के जन्म की हम लोग बात करते हैं। 1931 में इनका जन्म होता है मध्य प्रदेश में मंदसौर जिले के भानपुरा गाँव में। जन्म दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, जन्म एग्जाम में पूछ लेता है। अगर हम लोग बात करते हैं इनके बचपन के नाम की, तो इनका बचपन का नाम क्या था? महेंद्र कुमारी। ऐसे क्वेश्चन दोस्तों बहुत बनते हैं कि मन्नू भंडारी के बचपन का नाम क्या था, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? महेंद्र कुमारी। लेखन के लिए इन्होंने मन्नू नाम का चयन किया। जैसे कि इनका बचपन का नाम क्या था? बचपन का नाम था इनका मन्नू भंडारी, लेकिन इन्होंने जो अपना लेखन का कार्य किया तो उस लेखन के कार्य के लिए इन्होंने मन्नू नाम का चयन किया। इनके पिता कौन थे? पिता का नाम था सुख संपत राय, ये भी एक प्रसिद्ध लेखक थे। देखिए, मन्नू जी का उपन्यास आपका बंटी एक बहुत महत्वपूर्ण और बहुत ही प्रसिद्ध इनका उपन्यास है। उस उपन्यास का नाम है आपका बंटी। कई बार दोस्तों ये प्रश्न एग्जाम में पूछा भी जा चुका है कि जो आपका बंटी नामक उपन्यास है ये किसका है, तो ये है मन्नू भंडारी का। तो ये मन्नू भंडारी जी का यहाँ पर छाया चित्र आपको दिख रहा होगा। तो देखिए, जो इनका उपन्यास है आपका बंटी, आपको याद रखना है। तो मन्नू जी का उपन्यास आपका बंटी धर्मयुग पत्रिका में धारावाहिक रूप से प्रकाशित होता था। इसी उपन्यास से इन्हें पहचान मिली। उसके बाद देखिए, इनकी कहानी यही सच है पर रजनीगंधा नामक एक फिल्म बनी जो सुपरहिट रही। इस फिल्म को 1974 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार भी मिला। तो ऐसे क्वेश्चन दोस्तों बनते हैं जहां से जिसकी रचना हो उस रचना को थोड़ी प्रसिद्धि मिली हो, तो वहां पर से एग्जाम में प्रश्न बनने की संभावना बहुत रहती है। व्यास सम्मान देखिए इनको 2008 में मिलता है व्यास सम्मान, और किस रचना के लिए मिला था? एक कहानी यह भी। और देखिए, जो भी साहित्यकार हो, जो लेखक हो, जो कवि हो, उसकी जो रचना होती है ना, तो जिस रचना के लिए उसे कोई सम्मान मिलता है तो वो रचना एग्जाम में आने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो एक कहानी यह भी, एक कहानी यह भी जो रचना है ये किसकी है? मन्नू भंडारी की है, और इसी कहानी के लिए इनको 2008 में व्यास सम्मान मिला। उसके बाद देखिए, आधुनिक इतिहासकारों ने इन्हें आधुनिक कहानी व अभियान की सबसे प्रसिद्ध लेखिका कहा है। किसने? आधुनिक साहित्यकारों ने। तो ये थी इनके बारे में कुछ बेसिक सी बातें। अब हम लोग अध्ययन करते हैं इनकी रचनाओं का। चलिए बढ़ते हैं आगे।
तो देखिए ये है इनकी रचनाएं, उपन्यास, नाटक, आत्मकथा, कहानियाँ, फिल्म, पटकथा। देखिए सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं उपन्यास की। तो उपन्यास देखिए इनके कौन कौन से हैं। आपका बंटी बहुत इंपॉर्टेंट है, एक इंच मुस्कान कई बार दोस्तों एग्जाम आ चुका है, एक इंच मुस्कान, आपका बंटी, महाभोज भी कई बार आ चुका है, कलवा और स्वामी। तो ये तीन जो इनके उपन्यास हैं बहुत महत्वपूर्ण उपन्यास हैं, बार बार यहाँ से दोस्तों एग्जाम में प्रश्न पूछे गए हैं। अब देखिए उपन्यास आपको याद रखने हैं। नाटक की हम लोग बात करते हैं तो बिना दीवारों के घर, इनका एक नाटक है बिना दीवारों के घर। और यहाँ से दोस्तों एक बात आपको और याद रखनी है, जो इनका महाभोज उपन्यास था, जब इस महाभोज उपन्यास को इनकी इन, इस उपन्यास को प्रसिद्धि मिल जाती है तो इस महाभोज उपन्यास को इन्होंने नाटक का भी रूप दिया था। तो यहाँ से ऐसा क्वेश्चन बन सकता है कि जो महादेवी जो मन्नू भंडारी हैं, उन मन्नू भंडारी ने किस उपन्यास को नाटक का भी रूप दिया था। तो एक आपका उत्तर क्या हो जाएगा, मन्नू भंडारी ने उनका एक उपन्यास था उसका नाम था महाभोज, तो इसको नाटक का रूप भी दिया था। तो इसको आपको याद रखना है, नोट कर लेना है। और इस इनका एक नाटक और कौन सा रहेगा, बिना दीवारों के घर। फिर देखिए इनकी कहानी, इनकी आत्म, एक आत्मकथा है, उसका नाम क्या है, एक कहानी यह भी। कहानियों की हम लोग बात करते हैं, मैं हार गई। देखिए मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है प्रथम उन्नीस सौ सत्तावन। देखिए मैं सिर्फ कहानी की बात कर रहा हूँ, अगर मैं बात करूँ कि मन्नू भंडारी जी ने प्रथम कहानी कौन सी लिखी थी, तो मैं हार गई, जो कि इन्होंने उन्नीस सौ सत्तावन में अपनी प्रथम कहानी लिखी थी। उसके बाद देखिए मैं हार गई, एक प्लेट सैलाब, त्रिशंकु, बहुत महत्वपूर्ण इनकी कहानियाँ हैं। त्रिशंकु, एक प्लेट से सैलाब एक ही है, वैसे थोड़ा सा लिखने में अलग अलग है लेकिन है एक ही है। तो त्रिशंकु, एक प्लेट से सैलाब, आंखों देखा झूठ, तीन निगाहों की एक तस्वीर, यही सच है, नकली हीरे, नायक खलनायक विदूषक, सयानी बुआ, जीती बाजी की हार, श्रेष्ठ कहानियाँ, गीता का चुम्बन, शमशान, दो कलाकार, कील और कसम, खोटे सिक्के। तो ये इनकी कहानियाँ हैं। फिल्म पटकथा की हम लोग बात कर लेते हैं, रजनी, निर्मला, स्वामी और दर्पण, ये इनकी फिल्म पटकथाएं थी। उसके बाद देखिए ये आपका बंटी के बारे में एक बात आप लोग और जान लीजिए। आपका बंटी उपन्यास विवाह टूटने की स्थिति में घुट रहे एक बच्चे को केंद्रीय विषय बनाकर लिखा गया है। कभी-कभी क्या होता है ना, जिस भी इतिहासकार का या जिस भी कवि का कोई उपन्यास हो, कोई कहानी हो, कोई फिल्म पटकथा हो, काफ़ी मतलब प्रसिद्धि उसको मिल जाती है, तो उसके विषय के बारे में आपसे पूछ लेता है। तो आपका बंटी का जो उपन्यास है वो क्या है, विवाह टूटने की स्थिति में एक बच्चा होगा, वो बच्चा मतलब किस प्रकार से उस बच्चे की दुर्दशा होती है, किस प्रकार से उस बच्चे के मन में बातें चलती हैं, तो उन सब चीज़ों का वर्णन इस मतलब एक बच्चे को केंद्रीय विषय बनाकर इसमें किया गया है। तो ये आपका बंटी बहुत महत्वपूर्ण रहेगा। तो इनके उपन्यास पर आपको खासकर ध्यान रखना है, इनके उपन्यास जो हैं बहुत महत्वपूर्ण हैं, बार-बार पूछे जाते हैं। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं आगे। फिर देखिए हरिशंकर परसाई, हरिशंकर परसाई इनका यहाँ पर एक छायाचित्र आपको दिख रहा होगा। और देखिए गद्य खंड में आते हैं ये भी। जन्म की हम लोग बात करते हैं 1924, कहीं कहीं पर आपको 1922 भी लिखे लिखा हुआ मिलेगा, लेकिन 1924 इसका सही उत्तर है।
होशंगाबाद मध्य प्रदेश में इनका जन्म हुआ था। कब? 1924 में। कार्य क्षेत्र की हम लोग बात करते हैं। देखिए हरिशंकर परसाई जो सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है ना, अपने व्यंग के लिए प्रसिद्ध हैं। अगर अगर एग्जाम में ऐसा प्रश्न बनता है कि हरिशंकर परसाई सर्वाधिक प्रसिद्ध किस चीज़ के लिए हैं, तो व्यंग के लिए सर्वाधिक ये प्रसिद्ध हैं। तो इनका जो कार्य क्षेत्र रहेगा व्यंग्यकार और लेखक का इनका कार्य अपना मतलब क्या रहेगा, कार्य क्षेत्र रहेगा। परसाई जी हिंदी के पहले रचनाकार हैं जिन्होंने व्यंग को विधा का दर्जा दिलाया। तो देखिए बहुत महत्वपूर्ण बात है कि हिंदी के पहले रचनाकार जिन्होंने व्यंग को विधा का दर्जा दिलाया, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, हरिशंकर परसाई। परसाई जी मूलतः एक व्यंग्यकार हैं, ये बात आपको याद रखनी है। इन्होंने जबलपुर से साहित्यिक पत्रिका वसुधा का प्रकाशन भी किया था। देखिए ये जो साहित्यकार हमारे आते हैं ना, तो ये साहित्यकार जब किसी पत्रिका का प्रकाशन कहीं से करते हैं तो वो एग्जाम में दोस्तों पूछी जाती है। तो एक वसुधा नामक पत्रिका का इन्होंने प्रकाशन किया था। हालांकि बाद में आर्थिक अभाव के कारण और ये जैसा कि ये इन्होंने काम शुरू किया था तो ये घाटे में चलता गया, तो इन्होंने इसका प्रकाशन बंद कर दिया था। लेकिन आपको याद रखना है वसुधा का प्रकाशन जबलपुर से किसने किया था, हरिशंकर परसाई ने। फिर देखिए एक बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न और आता है इनके बारे में। हरिशंकर परसाई जी कार्ल मार्क्स से अत्यधिक प्रभावित थे। तो ये क्वेश्चन दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण है, ऐसे क्वेश्चन बन जाते हैं कि हरिशंकर परसाई किससे सर्वाधिक प्रसिद्ध थे, तो कार्ल मार्क्स से। साहित्य अकादमी पुरस्कार इनको कब मिलता है, तो उन्नीस सौ बयासी में इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार मिलता है। यह है विकलांग श्रद्धा के दौर के लिए। मैंने आपसे कहा ना, किसी भी साहित्यकार को जब किसी रचना के लिए अवार्ड मिलता है, पुरस्कार मिलता है, तो वो रचना एग्जाम में बार बार पूछी जाती है। तो विकलांग श्रद्धा का दौर किसकी रचना हो जाएगी, हरिशंकर परसाई, और इसी के लिए इनको साहित्य अकादमी का पुरस्कार मिला उन्नीस सौ बयासी में। फिर देखिए हरिशंकर परसाई जी की पहली रचना स्वर्ग से नरक तक, इनकी पहली रचना है स्वर्ग से नरक तक, 1948 में प्रहरी नामक पत्रिका में प्रकाशित हुई, ये भी आपको याद रखना है। लघु, इनके देखिए कुछ लघु कथाएं हैं, ये आपको नोट कर लेनी है। चंदे का डर, अपना पराया, यस सर बहुत महत्वपूर्ण है, इसको नोट करेंगे विशेष विशेष करके। दानी और समझौता, तो ये इनकी कुछ लघु कथाएं हैं। मृत्यु की हम लोग बात कर लेते हैं, इनकी मृत्यु कब हुई थी, तो मृत्यु होती है इनकी उन्नीस सौ पचानवे में, कहाँ पर होती है, जबलपुर में। तो दोस्तों ये इनके बारे में कुछ बेसिक सी बातें थी, अब हम लोग जान लेते हैं इनकी रचनाओं के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं हरिशंकर परसाई जी की जो कहानी संग्रह है उनके बारे में। देखिए जैसे उनके दिन फिरे, भोला राम का जीव, हंसते हैं रोते हैं, दो नाक वाले लोग, टॉर्च बेचने वाले, निठल्ले की डायरी। तो ये कहानी संग्रह दोस्तों बार बार एग्जाम में पूछे गए हैं और बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, तो ये आपको विशेष करके याद रखने हैं। और देखिए ज्वाला और जल, तट की खोज, रानी नागफनी की कहानी, ये भी दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण। देखिए जो भी साहित्यकार होगा ना, उसके उपन्यास जो रहेंगे ना, उसको आपको सारे याद करने हैं। उपन्यास उपन्यास बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो उपन्यास आपको याद रखने हैं, ज्वाला और जल, तट की खोज और रानी नागफनी की कहानी। संस्मरण की हम लोग बात कर लेते हैं, सीधे साधे और जटिल मुक्तिबोध और तिरछी रेखाएं, तो इनके दो संस्मरण हैं, इसमें से दोनों के दोनों बहुत महत्वपूर्ण हैं।
उसके बाद देखिए निबंध की हम लोग बात करते हैं, निबंध संग्रह। तो प्रेमचंद्र के फटे जूते, पहले के एग्जाम में, वर्तमान में तो ऐसे क्वेश्चन कम बनते हैं, लेकिन पहले ये क्वेश्चन काफ़ी बना करता था। हाई स्कूल का एग्जाम हो, इंटर का एग्जाम हो, ग्रेजुएशन लेवल का एग्जाम हो, कंपटीशन का एग्जाम हो, ये क्वेश्चन दोस्तों बहुत बना हुआ है एग्जाम में। तो इस क्वेश्चन के आने के चांसेस भी बहुत रहते हैं, क्या पता कब टपक जाए। तो प्रेमचंद्र के फटे जूते बहुत महत्वपूर्ण है। तब की बात और थी, भूत के पाँव, आवारा भीड़ के खतरे, काग भगोड़ा, बेईमानी की परत, शिकायत मुझे भी है, माटी कहे कुमार से, चंदन तुलसीदास चंदन घिसे, बस की यात्रा, सदाचार का ताबीज, पगडंडियों का जमाना और अंत में अपनी अपनी बीमारियां। तो यहाँ से देखिए प्रेमचंद के फटे जूते, तब की बात और थी, भूत के पाँव, काग भगोड़ा, आवारा भीड़ के खतरे और साथ में तुलसीदास चंदन घिसे, और देखिए यहाँ पर से बस की यात्रा। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, इन पर आपको विशेष करके ध्यान देना है। व्यंग संग्रह की हम लोग बात कर लेते हैं, जिसके लिए जाने जाते हैं। तो विकलांग श्रद्धा का दौर, देखिए इनके लिए इसको, इन इस रचना के लिए ही इनको अवार्ड भी मिला है। भगत की गत बहुत महत्वपूर्ण है, सुदामा का चावल बहुत महत्वपूर्ण है, अपील का जादू, ठिठुरता हुआ गणतंत्र, वैष्णव की फिसलन, घायल वसंत, पुलिस मंत्री का पुतला और बारात की वापसी। तो ये इनके व्यंग संग्रह हैं, व्यंग के लिए ये जाने जाते हैं। तो व्यंग संग्रह पर भी आपको विशेषकर ध्यान देना पड़ेगा। और देखिए बाल कहानी आती है इनकी एक चूहा और मैं, तो इस प्रकार से बाल कहानी है इनकी चूहा और मैं। और ये हैं हमारे दो, आज हमने दो साहित्यकार कंप्लीट किए। हमेशा की तरह दोस्तों एक बात, Facebook page से आप लोग हमारे जुड़ जाइए और साथ ही व्हाट्सअप नंबर ही मैंने आपको नीचे दे रखा है। फेसबुक नंबर, वो फेसबुक का लिंक और व्हाट्सअप नंबर दोनों मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक में दिए हुए हैं। अगर आपको कुछ पूछना हो, कोई डाउट हो, कुछ शेयर करना हो तो आप लोग मुझे व्हाट्सअप पर मैसेज कर सकते हैं। और वीडियो को लाइक कर दिया कीजिए ताकि मुझे पता लगता रहे आपको वीडियो पसंद आ रही है। चैनल को सब्सक्राइब कर दिया कीजिए और जो बेल आइकन होती है उसे प्रेस जरूर किया कीजिए ताकि जो भी नई वीडियो आती है उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो दोस्तों आज की वीडियो यहाँ पर समाप्त होती है। आज हमने दो साहित्यकारों का कंप्लीट अध्ययन किया है। मिलते हैं अगली वीडियो में। आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।